राजद विधायक सुधाकर सिंह के Nitish Kumar पर हमले के बाद बीजेपी काफी खुश नजर आ रही है। बीजेपी प्रवक्ता कह रहे हैं सुधाकर सिंह का बयान Nitish Kumar के सरकार के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। बीजेपी प्रवक्ता असफर शमसी ने हमारे संवाददाता रजनीश सिन्हा से खास बातचीत की।
बिहार के सियासत में एक नया धमाल। पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह ने बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के खिलाफ खोल दिया है मोर्चा। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता असफर शमसी साहब मौजूद है। असफर जी, ये क्या हो रहा है?
देखिए, मुझ पे तो यही बात लग रही है कि Nitish Kumar की ताबूत में अंतिम कील होंगे सुधाकर जी, क्योंकि इसी वजह से, चूँकि वो नीतियों के खिलाफ बोल रहे थे, बिहार के अंदर जो जनता दल यूनाइटेड और आरजेडी की सरकार बनी है वो बिल्कुल उन इशू को उठा रहे थे जो बिहार के विरोध में था, इसीलिए उनको अपना पद छोड़ना पड़ा। आज तो सच्चाई सामने आ गई है। माननीय नीतीश जी, इनकी कथनी और करनी अलग है, ये जो बोलते हैं वो करते नहीं हैं। आज कौन से व्यंजन में बिहार का है? ये जो बोलते थे कि हर व्यंजन में देश में बिहार का कोई ना कोई खाना होगा, तो सवाल ये पैदा होता है कि गलत बयानी बहुत दिन तक नहीं चलती है। ये सरकार अपने अंतर्द्वंद्वों से ही गिर जाएगी। आप वेट कीजिए, आगे आगे देखिए होता है क्या। इसीलिए ये अपने ही आपस में ही ये लोग टकरा करके इश्यूज में इनकी सरकार अपने अंतर्द्वंद्वों से गिर जाएगी और कुल मिलाकर के आने वाले दिनों में बिहार के अंदर भारतीय जनता पार्टी की एब्सोल्यूट मेजोरिटी की सरकार।